नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Srivastava, my talent channel में आपका स्वागत है। हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ में। तो आज मैं आपको सूजी और वेजिटेबल से बनने वाला हेल्दी नाश्ता बनाना बताएँगे। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कटोरी सूजी लिया है। आप मोटी वाली या पतली वाली कोई सी भी ले लें। और इसमें आधी कटोरी फ्रेश दही डाल दिया है। खट्टा दही भी चलेगा, पर बहुत ज़्यादा खट्टा ना हो। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के अभी हम इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। अभी हम थोड़ा पानी ही डालेंगे। और इसको देखिए इतना गाढ़ा बैटर हो गया। अभी हम इसको रेस्ट करने के लिए रखेंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए, ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। और ये देखिए सूजी फूलने के बाद में बैटर काफ़ी थिक हो गया है, गाढ़ा हो गया। तो इसमें अभी हम पानी मिलाकर इसको थोड़ा सा पतला करेंगे, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए, तो नॉर्मल चाहिए। अभी हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरह का होना चाहिए, इस तरह का, बहुत पतला नहीं है ये। अब इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और इसमें हम फ्रेश सॉरी आधा चम्मच जीरा डालेंगे इसमें और ढेर सारा धनिया, हरा धनिया काट के डाल देंगे इसमें। और कुछ सब्जियाँ इसमें डालेंगे, पत्ता गोभी और प्याज और गाजर, हरी मिर्च। आप और भी सब्जियाँ डालना चाहें डाल सकती, गोभी मटर वगैरह भी आप डाल सकती हैं। इनको महीन महीन मैंने इसमें ग्रेटर में ग्रेट कर लिया है, तब मैं डाल रही हूँ इसको। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें। और ये देखिए मैंने मिक्स कर दिया है। इसी तरह से मिक्स करना है और बैटर को बहुत पतला नहीं करना है, बहुत गाढ़ा नहीं। और ये मैंने काला नमक डाला है और थोड़ी सी चुटकी भर हींग डाली है। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके बाद में जब हम बनाने चलेंगे तब हम चुटकी भर सोडा डाल देंगे, खाने वाला जो सोडा होता है, पहले से डाल के नहीं रखेंगे, जब हम बनाने चलेंगे तभी हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम नॉन स्टिक पैन चढ़ा देंगे, इसको गरम करके इसमें ऑयल से ग्रीस कर देंगे। एक दो चम्मच ऑयल होना चाहिए इसमें, अच्छे से ग्रीस करना है ताकि ये चिपके ना इसमें। <clears throat> अब हम थोड़ा थोड़ा बैटर लेकर पैन केक की तरह इसको बनाएँगे, जैसे पैन केक केक का शेप देंगे इसको छोटा छोटा सा, ताकि हमें पलटने में भी आसानी रहती है इसको और सर्व करने में भी आराम रहता है। तो छोटे छोटे टिक्कियों के आकार में आपके तवे में जितने दो या तीन जितने भी आप आए इसमें, तो आप उसको एडजस्ट कर लीजिए। जैसे मेरे तवे में तीन आ गए हैं तो मैंने तीन एक साथ डाल दिए। तो दो दो चम्मच मैंने डाला है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं हो, ज़्यादा पतला ना हो, ऐसा ही रखें। और इसको धीमी आंच में पकाना है।
और ये देखिए, और आँच को बिल्कुल धीमा रखना है, इसको हम ढाक के पकाएँगे। क्योंकि फिर ये ना फिर अच्छे से पक नहीं पाएगा, क्योंकि सब्ज़ियाँ इसमें ना कच्ची पड़ी हुई हैं। तो इसको अच्छे, जब तक ये ऊपर से एकदम से ट्रांसपेरेंट ना हो जाए, ऊपर से बैटर एकदम सूख ना जाए, तब तक इसको हम नहीं पलटेंगे। अभी देखिए पक चुका है, अब इसको हम पलट देंगे। ढक्कन खोल कर इसको पलट देंगे। अब हम ढक्कन नहीं लगाएँगे, अब ढक्कन खोल के ही इसको पकाएँगे दूसरी तरफ़। तो जो लोग चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जल्दी से जल्दी, बिल्कुल फ्री है, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ऑल पर भी सेट कर दीजिए, ताकि जो भी वीडियो हम डालेंगे आपके पास पहुंचती रहेगी। और वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और <clears throat> ये देखिए दोनों तरफ़ हम अलट पलट कर अच्छे से पका लेंगे। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी, तभी हमें पता चलेगा कि आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है कि नहीं आती हैं। और मैं बिल्कुल आसान रेसिपी बताती हूँ जो घर में सामान आपके अवेलेबल हो, ज़्यादा खर्च ना करना पड़े, तो ऐसी ही मैं रेसिपी बताती हूँ। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो <clears throat> ये देखिए करारा करारा सा क्रिस्पी सा इसको सेक कर तैयार करेंगे। इसको आप चाहे नाश्ते में खाइए, चाहे शाम के टाइम स्नैक्स के रूप में खाइए, चाहे और इसको चटनी के साथ या चाय के साथ जैसे भी आप इसको पसंद करें खाना, वैसे आप खा सकती हैं। और ये देखिए बनकर तैयार हो गया। तो मैंने अभी लाल चटनी के साथ में इसको सर्व किया है और ये शाम के टाइम भी अच्छा लगेगा चाय के साथ में या फिर सुबह के टाइम। और हेल्दी नाश्ता है, बच्चे भी इसको पसंद करते हैं। बच्चों के लिए जैसे बनाएँ तो आप मिर्च वगैरह कम डालें और बड़ों के लिए मिर्च वगैरह आप बढ़ा लें। तो इसमें ये बहुत ही हेल्दी नाश्ता, I hope आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ में। Bye bye.